सबसे पहले रुख करते हैं अभिषेक उपाध्याय इस वक्त हमारे संवाददाता bardhaman से हमारे साथ लाइव मौजूद हैं, राधा गोविंद मंदिर से। अभिषेक, मकसद क्या है भारतीय जनता पार्टी के इस अभियान का, ये हमने अपने दर्शकों को बताया, ग्राउंड पर होता हुआ क्या नजर आ रहा है ये आप बताइए।
देखिए अभी समीर, मैं इस समय ये bardhaman का क्लॉक टावर है, यहाँ से BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष J.
हाँ।
P. Nadda का रोड शो शुरू होने वाला है। तस्वीर देख लीजिए, मैं आपको ये क्लॉक टावर दिखाता हूँ bardhaman का। देखिए ये सामने क्लॉक टावर है और पूरे bardhaman शहर को BJP के होर्डिंग से, BJP के पोस्टर से पाट दिया गया है। यहाँ से देखिए आप, पूरा शहर इसी तरह से होर्डिंग और बैनर से पटा हुआ नजर आ रहा है। आगे एक रथ भी खड़ा हुआ है, यहाँ पर सर्वमंगला मंदिर है, वहाँ वो पूजन करेंगे। और उसके बाद, और देखिए यहाँ खास बात ये भी है समीर कि जहां जहां BJP कार्यक्रम होते हैं वहां जो भी आसपास BJP के समर्थक हैं वो जय श्री राम ही बोलते हैं। ये भी एक तरह की कैंपेन से जुड़ा हुआ एक BJP का तरीका है। जो आप बात कर रहे थे अन्न अभियान की, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो कृषकों को संदेश देने के लिए है। जो उनका कार्यक्रम दो चरणों में, दूसरा चरण होगा यहाँ पर bardhaman में रोड शो, लेकिन जो पहला चरण है वो कटवा, bardhaman के कटवा के जगदानंदपुर में है। वहां पर वो कृषक सुरक्षा सभा को संबोधित करेंगे। तीन बातें हैं किसानों के लिए, पहला कृषक सुरक्षा सभा, दूसरा अन्न कार्यक्रम जो एक मुट्ठी अन्न लेने वाला, और तीसरा एक किसान के घर पर भोजन। तो उस समय में जब किसानों को लेकर के विपक्ष तमाम सारे आरोप लगा रहा है, तो किसानों को एड्रेस करने की बड़ी कवायद है।
बिल्कुल
और पश्चिम बंगाल चुनाव में भी इस bardhaman जिले से J. P. Nadda का दोबारा यहां पर आना ये साबित करता है कि BJP इसको कितनी तेजी से अपने चुनाव अभियान को आगे बढ़ा रही है। समीर।
बिल्कुल बिल्कुल अभिषेक बने रहे। हम जल्दी से रविशंकर दत्ता का रुख कर लेते हैं, जगनंदापुर से हमारे साथ मौजूद हैं। रवि, निश्चित तौर पर जिस बात का अभिषेक जिक्र कर रहे थे, और ऐसे वक्त में जब देश में, दिल्ली में खास तौर पर किसान आंदोलन का गढ़ हमें नजर आ रहा है, सेंटर नजर आ रहा है, किसान अपनी मांगों को लेकर आवाज बुलंद कर रहे हैं, ऐसे में किसानों को, पश्चिम बंगाल के किसानों को पार्टी से जोड़ने का एक बड़ा अभियान आज शुरू होने जा रहा है, कितनी सफलता की उम्मीद कर रही है BJP?
देखिए, यहाँ पे जैसे समीर आपने कहा, यहाँ पे दो मुद्दा है। एक तो दिल्ली के में जो कृषक आंदोलन कर रहे हैं उनको एक वार्ता देना कि हम आपके साथ हैं।
हाँ
दूसरा, पश्चिम बंगाल जो कि चुनाव का गढ़ बन चुका है इस बार, चुनाव का गढ़ है इस बार, उसको टारगेट करना, क्योंकि इसका कारण यह है कि कुछ दिन पहले आपको पता होगा mamata banerjee ने पश्चिम बंगाल में कृषक सम्मान निधि लागू करने की बात यहाँ पे कही है कि सेंटर से उन्होंने लिस्ट मंगवाया है, लिस्ट जो फाइनल हो जाने के बाद यहाँ पे वो लागू कर दिया जाएगा।
तो पश्चिम बंगाल में लगातार कृषक जो है जो आंदोलन कर रहे थे वो ये कह रहे थे कि राज्य सरकार से उनको अपना पैसा नहीं मिल रहा है, उनको जो फसल है उनका दाम नहीं मिल रहा है, उसको यहाँ पे वो देखना चाहते हैं। और आज जैसे कि आपने कहा यहाँ पे एक मुट्ठी चावल का अभियान यहाँ पे शुरू होगा, तो जाके कृषक के साथ डायरेक्ट उनका कनेक्शन करना ये सब BJP के लिए सबसे बड़े चुनौती थे। और bardhaman जो कि माना जाता है कि पश्चिम बंगाल का ये फूड बेसिन है, तो यहाँ से वो अगर वो शुरू करते हैं तो पूरा पश्चिम बंगाल में एक वार्ता जाते हैं कि BJP चाह रहा है कृषक के साथ रहे। और अगर ऐसा होता है तो जो सब्जी मंडी को लेकर पश्चिम बंगाल सरकार के खिलाफ राज्य यहाँ के कृषक के जो आंदोलन है, यहाँ के जो कृषक के जो क्षोभ है, उसको कहीं पे वो एड्रेस करना चाह रहा है और उनके साथ मिलके आने वाले चुनाव में वो आगे जाना चाहते हैं।
जी जी जी।
न्यूज़ टॉप 9 रोज सुबह 7 बजे और शाम 7 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।